हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ chicken tikka masala. Chicken tikka masala chicken की एक ख़ास डिश है जो कि फ्राई की हुई चिकन और स्पाइसी ग्रेवी के साथ बनाई जाती है। बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आपकी फैमिली और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। तो आइए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने बोनलेस चिकन का यूज़ किया है। इसके छोटे छोटे पीसेस करवाए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब मीडियम साइज़ है। अगर आप चाहें तो हड्डियों वाला भी ले सकते हैं गोश्त। तो इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून नींबू का रस और तीन चौथाई टीस्पून नमक लिया हमने। नमक ग्रेवी में भी यूज़ करेंगे इसलिए अभी कम डालेंगे। आधा टीस्पून से थोड़ा सा कम गरम मसाला है और आधा टीस्पून जीरे का पाउडर, आधा टीस्पून red chilli powder. आप इसमें टोटल कश्मीरी चिल्ली पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने चार टेबल स्पून दही लिया है, यानी दही गाढ़ी दही है। छन्नी पर रख दीजिएगा तो इस तरह से गाढ़ी दही आपको मिल जाएगी। आधे घंटे के लिए रखा था हमने। एक टेबल स्पून तेल डाला है हमने और इसे मिक्स कर लेती हूँ। अभी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट हमने नहीं डाला है, तो इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मैं इसमें आधा टीस्पून कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा कलर अच्छा आएगा। अगर आप चाहें तो फूड कलर भी डाल सकते हैं अगर कश्मीरी मिर्ची पाउडर ना हो तो। और ये एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भर के लिया है हमने, तो इसे अच्छी तरह से मिला देती हूँ। तो देखिए ये खूब अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। तो अब हम इसे ढक करके रख देंगे डेढ़ से दो घंटे के लिए। अगर गर्मी का दिन है तो ऊपर ना रखें, फ्रिज में रखें। तो अभी ठंडी का मौसम है इसलिए मैं इसे रूम टेम्परेचर पर रख रही हूँ। चिकन को मैरिनेट किए हुए डेढ़ से दो घंटे हो गए हैं। तो पैन में तीन टेबल स्पून के करीब हमने तेल डाला है। तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखिएगा और मीडियम फ्लेम पर ही इसे फ्राई करेंगे। मैं एक बार में ही सारे डाल दे रही हूँ। थोड़े थोड़े करके फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार भी कर सकते हैं। और ये जो मसाले बचे हुए हैं इसे ग्रेवी में यूज़ कर लीजिएगा। मीडियम फ्लेम पर सेकने से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और चिकन भी बहुत ही अच्छी बनती है। तो देखिए इसकी साइड हमने चेंज कर दिया है। थोड़ा सा वक्त लगता है मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि जो दही हमने डाला है और चिकन के भी हल्का सा मॉइस्चर रिलीज़ होता है। खूब अच्छी तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा मीडियम फ्लेम पर ही करना है।
तो देखिए ये अच्छी तरह से फ्राई हो गई है, लेकिन मैं इसे अभी पाँच मिनट के लिए ढक करके पकाऊंगी। तो इसे मैं दूसरे चूल्हे पर शिफ्ट कर दे रही हूँ। बिल्कुल लो फ्लेम पर रखिएगा पाँच मिनट के लिए ढक करके। और यहाँ पर मैं ग्रेवी बना लेती हूँ। तो चिकन फ्राई करने टाइम हमने काफ़ी सारा तेल डाला था, तो इसलिए मैं इसमें कम डाल रही हूँ। तो एक टेबल स्पून के करीब हमने तेल डाला है और एक टेबल स्पून हमने butter डाला है। butter इसमें टोटल optional है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने दो खड़ी इलायची और दो से तीन लौंग, दो टुकड़ी दालचीनी, इसको हम हल्का सा भून लेंगे। और दो मीडियम साइज़ की प्याज को हमने इस तरह से बारीक कट कर लिया है। इसे हमें फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन करने तक। तो हाई फ्लेम पर इसे लगातार चलाते रहेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है और ये चिकन को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने इसे पकाया है। और इसमें से जो तेल बचे हुए हैं इसे मैं यूज़ कर ले रही हूँ। बेहतर है यही वाला तेल यूज़ कर लीजिएगा। तो अच्छे तरीके से प्याज को ब्राउन कर लेंगे। देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो अब मैं इसमें एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट जो बाकी बचा के रखा था हमने, और powder masale में एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और आधा टीस्पून कश्मीरी मिर्ची पाउडर लिया हमने। ये सारे को डाल करके आधे मिनट के लिए भून लेंगे। फ्लेम को लो रखिएगा। और इसमें हम डालेंगे आधा टीस्पून नमक और दो टमाटर की प्यूरी हमने बना के रखी थी, इसे डाल करके अच्छी तरीके से भून लेंगे। मसाले को पैन छोड़ने तक बहुत ही अच्छी तरीके से भून लीजिएगा। तो देखिए मसाले अच्छे तरीके से भून गए हैं। थोड़ा सा हम इसे और भूनेंगे। देखिए इस तरह का चाहिए होता है हमें। और इसमें हम फ्राई किया हुआ गोश्त डालेंगे। तो देखिए ये अभी अच्छे तरीके से गली नहीं है। इसमें जो पैन में तेल बचे हुए हैं उसे भी डाल लीजिएगा। इसे डाल करके एक मिनट के लिए हम अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ। मैं इसमें एक कप के करीब पानी डाल रही हूँ। आप जितनी ग्रेवी पसंद करते हैं उसी हिसाब से डाल लीजिएगा। और इसे कवर कर देंगे। पहले मैं इसमें गरम मसाला और कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ। आधा टीस्पून गरम मसाला और आधा टीस्पून कसूरी मेथी लिया था हमने।
इसे ढक करके पाँच से छः मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकाएंगे। तो देखिए छः से सात मिनट के करीब हो गए हैं। चिकन अच्छी तरह से पक गई है। तो मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून घर की ताज़ी मलाई यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। घर में जो दूध आते हैं उस पर की मलाई निकाल करके आप रख सकते हैं, एक दो दिन का जमा करके रख लीजिएगा। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट के लिए हम इसे और पकाएंगे। देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं। Chicken tikka masala बन कर के तैयार हो गया। थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता डाल दें और इसे मिक्स कर लेती हूँ मैं अच्छे तरीके से। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही खुशबूदार हमारी chicken tikka masala बन कर के रेडी हो गई है। तो अब मैं चूल्हे को बंद कर देती हूँ और अब इसे डिश आउट करती हूँ। बहुत ही टेस्टी बना है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। Thank you so much. एक बार फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।